uttar pradesh के मुख्यमंत्री Yogi Adithyanath ने संकेत दिए हैं कि वो आगामी विधानसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। गोरखपुर में दीपावली मिलन समारोह में पत्रकारों से औपचारिक बातचीत में Yogi Adithyanath ने कहा कि नेताओं को चुनाव लड़ना चाहिए। वैसे आखिरी फैसला केंद्रीय नेतृत्व का है। सीएम योगी ने इस बयान के बाद चर्चाओं ने जन्म ले लिया है। साल 2017 के बाद पहली बार सीएम Yogi Adithyanath ने शुक्रवार को गोरखनाथ मंदिर में बीजेपी और हिंदू युवा वाहिनी की संयुक्त बैठक भी ली। uttar pradesh में अगले साल की शुरुआत में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में बीजेपी ने चुनावी तैयारियां शुरू कर दी हैं। बता दें कि समाजवादी पार्टी भी चुनावी तैयारियों में जुटी हुई है। हाल ही में अखिलेश यादव ने साफ किया था कि वो आगामी विधानसभा का चुनाव नहीं लड़ेंगे। आपको बता दें कि साल 2017 में बड़ी चुनावी जीत के बाद बीजेपी ने Yogi Adithyanath को uttar pradesh का मुख्यमंत्री बनाया था। उस समय वो गोरखपुर से लोकसभा सांसद थे। शपथ लेने के छह महीने के भीतर ही उन्हें विधानसभा के किसी भी सदन की सदस्यता लेनी थी। ऐसे में उन्होंने विधान परिषद के सदस्य बनने का रास्ता चुना था। हालांकि इस बार उन्होंने चुनाव लड़ने के संकेत दे दिए हैं। Yogi Adithyanath ने उन्नीस सौ अंठानवे में पहली बार लोकसभा के लिए चुने गए। 26 साल के Yogi Adithyanath उस समय लोकसभा के सबसे युवा सदस्य थे। वो उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चार, दो हज़ार नौ और 2014 में भी गोरखपुर से लोकसभा के लिए चुने गए। कुछ दिन पहले ही अमित शाह ने एक बार फिर ये साफ किया कि अगला चुनाव भी पार्टी योगी के चेहरे पर लड़ सकती है।